असलाम अलेकुम आज मैं बना रही हूं हर्बल डी टॉक्सिफाइंड टी सोचा आपके साथ वीडियो शेयर कर लो में भी हल्फुल रही इसके लिए जो मुझे चाहिए चार कप पानी जो मैंने बॉइल करने के लिए रखा हुआ है उसके बाद सौन का छोटा सा टुकडा दा होए होगा है और हाफ लेमन एक टेबल स्पून ग्रीन टी एलाइची छोटी सी और एक पिंच मैंने सुखा धनिया लिया है सौबित और एक पिंच लिया है मैंने सौफ उसे के साथ अमलतास का मुझे एक कॉइन चाहिए हाफ कॉइन इसमें मैं ले लूंगी और जब पानी पानी बॉल हो जाए तो आपने ये सारी चीजे डाल ली है सिवाए लेमन और ग्रीन टीके पानी हमारा बॉल हो रहा है जैसे बॉल हो ये सारी चीजे आपने डाल दी में और तब तक पकाना है जब दो कप पानी रह जाए ये अमलतास का मैंने कॉइन लिया है हाफ अकर चुछ बढ़ी है तो एक कोई ले लें सारी चीजें हमने डाली है सिवाय लेमन और ग्रीन टी के ग्रीन टी हम हम मेरे डालेंगे और हाफ मिनट के लिए पखाएंगे अच्छा पुदीना भी इसमें यूज होना है अगर आपके पास फ्रेश पुदीना है तो इसके चार से पांच पतियां आप यूज करें मेरे पास फ्रेश में पढ़ा था पिछले दो दिन का कुछ पतियां मैंने लिये इसमें डाल दी है आप इसको ढखते हैं अजी तकरीब दो कब पानी रह चुका है इसका अब इसमें हम डालेंगे ग्रीन टी एक टेबल स्पून ग्रीन टी डालिए अब हम इसको ढख देंगे और हाफ मिनट के लिए इसको कोक करेंगे जी ग्रीन टी हमने अब इसमें चन ट्रॉप्स टाल लूं की लैमन के और जैसे हम लैमन डालते हैं इसको क्लेड चेंज हो जाता है बड़ा प्यारा क्लेड ने कराते है अब देखें अच्छे इसमें मैंने शुकर यूसनी की आप चाहें तो हनी यूस कर लें अब इसमें मैं एक एक टेबल स्पून हनी डालूंगी और देन यू किन जूज इट अच्छे एक और बात बता हूं यह डिटोक्सिफाइब करता है आपके बाड़ी को वेट लॉस या वेट मेंटेन में यह बहुत यूस्फूल है और अगर आप कर रहत अपको डाई यूस यूस करेदेन यहां करें कि मेंटेन पहले करने यूक हाँ का शर अपकर बारन कर भी और इससे अपको गले साथम वेट हैब आपकर सब्सक्टध को अब आपकर करेगा कौन बारन का यहान अच्छर रिसल्ट आप चाते हैं तो दो टाइम यूज़ करें ओके अफ़ले आपको पसंद आई होगी जरू ठाइ कीजिए का बड़ी अच्छी बनती है मैं खुद यूज़ करती हूँ ओके फिंक्यू आपको पसंद आई शेर करें लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में बताएं किस चीज़ की कमी रह गई फिंक्यू सो मैं चला हाफिस